Friends, Force launch करने जा रहा है अपनी सेकेंड जनरेशन 4x4x4 Force Gurkha को, जो कि ऑफ रोड लवर के लिए बड़ी खुशखबरी की बात है। And second generation Force Gurkha का जो डिजाइन है that is very aggressive. तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम Force gurkha की पूरी स्पेसिफिकेशन देखेंगे, इन डिटेल इसके इंटरनेशनल डिजाइन एंड फीचर्स के बारे में बात करेंगे। तो वहीं हम उसके इंजन की पूरी इंफॉर्मेशन लेंगे एंड साथ ही साथ हम ये भी देखेंगे कि इस कार में किन किन टाइप के सेफ्टी फीचर्स अवेलेबल हैं। एंड एट the end हम इस कार की launching date, top speed and price के साथ साथ ये कम्पीट किससे करेगी उसके बारे में ही बात करेंगे। तो फ्रेंड्स, मेरा नाम है नूरैन आज़ाद एंड टेक्नोलॉजी माफिया में आपका हमेशा की तरह स्वागत है। आइए अब बात करते हैं फोर्स की सेकेंड जनरेशन 4x4x4 Force Gurkha के बारे में। तो फ्रेंड्स, ये जो सेकेंड जनरेशन Force gurkha है that is totally different from older one. सबसे पहले इसे 2020 के ऑटो एक्सपो इवेंट में शोकेस किया गया था और कंपनी ने कहा था कि हम इसे मार्च अप्रैल में लॉन्च कर देंगे, बट ड्यू टू कोविड-19 इसे पोस्टपोन किया गया है और अब इसका न्यू लॉन्चिंग डेट कब है इसी वीडियो में हम आगे बात करेंगे। अब अगर हम बात करें इसके एक्सटर्नल डिज़ाइन के बारे में, तो इसका जो एक्सटर्नल डिज़ाइन है that is very good. Front में देखें तो इसका जो ग्रिल है that is very awesome और ग्रिल के ही बाजू में देखें तो आपको LED headlamp मिल जाएगा विद DRL lamp, जो कि Force gurkha को और भी खूबसूरत बनाता है। हेडलैम्प के ऊपर देखें तो वहां पे आपको बिग टर्न इंडिकेटर लैम्प मिल जाएगा और अगर आप हेडलैम्प से बिल्कुल सही नीचे देखें तो वहां पे फॉग लैम्प भी देखने मिल जाएगा। जबकि आप इसके बैक साइड में देखें तो वहां पे टिल लैम्प भी अवेलेबल है। जब इस कार को ऑटो एक्सपो इवेंट में शो किया गया था तो उस टाइम पे 16 इंच के मड स्पेसिफिक टायर के साथ शो किया गया था, लेकिन अब इसे ऑफ रोड टायर के साथ लॉन्च किया जाएगा। अगर आप Force gurkha के साइड प्रोफाइल में देखें तो वहां पे आपको सिंपल सा एक ORVM देखने मिल जाएगा, वहीं आपको बिग स्नॉकल भी देखने मिल जाएगा। तो इससे होगा ये कि जब कभी अगर आप अपनी कार को पानी में लेके जाते हैं तो उससे आपकी कार बंद नहीं होगी। Force gurkha के बैक साइड में आपको एक एक्स्ट्रा टायर देखने मिल जाएगा, वहीं उसके बाजू में देखें तो वहां पे एक लैडर भी अवेलेबल है। लैडर से बिल्कुल सही नीचे देखें तो वहां पे एक फुट स्टेप लगाया गया है। तो basically foot step and ladder जो है वो इसलिए लगाया गया है ताकि हम Force gurkha के रूफ पे जा सके और रूफ पे देखें तो एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग आपको लगेज कैरियर भी देखने मिल जाएगा। चलिए अब बात करते हैं Force gurkha के इंटीरियर के बारे में। तो अगर आप इसके इंटरनल इंटीरियर को देखें तो that is very good. Force Gurkha के डैशबोर्ड पे आपको 9 इंच का टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम मिल जाएगा। वहीं अगर आप उसके बाजू में देखें तो आपको डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर भी देखने मिल जाएगा। एंड Force gurkha की जो स्टीयरिंग व्हील है वो टिल्ट एडजस्टेबल है। फ्रंट के रो में 2 सीट, सेकेंड रो में 2 सीट और अगर बैक साइड में देखें तो वहां भी 2 सीट अवेलेबल है। लेकिन जो बैक साइड की 2 सीट है वो ऑप्शनल है, आप चाहे तो उसे लगा सकते हैं, नहीं तो आप उसे बूट स्पेस के लिए भी यूज कर सकते हैं। लेकिन जो बैक साइड की 2 सीट है वो बैठने के लिए उतनी कंफर्टेबल नहीं है। अपार्ट फ्रॉम it इस कार में manual AC, 12 volt charging socket, पावर विंडो आपको देखने मिल जाएगा। अब अगर हम बात करें इस कार के इंजन के बारे में तो इस कार में 2.6 लीटर BS6 diesel engine लगाया गया है, जो कि आपको 90 HP की पावर एंड 260 Nm का टॉर्क जनरेट करेगा। एंड ये इंजन आपको 5 स्पीड मैनुअल गियर बॉक्स के साथ आएगा। एंड साथ ही फोर्स गोरखा जो है वो आपको 70 किलोमीटर प्रति लीटर का माइलेज देगी। चलिए अब बात करते हैं कि इस कार में किन किन टाइप के सेफ्टी फीचर्स आपको देखने मिल जाएंगे। तो पहला सेफ्टी फीचर आपको इस कार में डुअल एयरबैग देखने मिल जाएगा, दूसरा ABS with EBD भी अवेलेबल है, तीसरा इस कार के अगर बैक साइड में देखें तो वहां पे आपको रियर पार्किंग सेंसर भी देखने मिल जाएगा, तो आपको आपकी गाड़ी पार्क करने में बड़ी आसानी होगी। अब अगर एट the end हम इस कार के launching date, top speed and price के बारे में बात करें तो इस कार को नवंबर या फिर दिसंबर 2020 में लॉन्च कर दिया जाएगा। एंड इसकी जो टॉप स्पीड है वो 180 किलोमीटर पर आवर है एंड इसका प्राइस 10 से लेकर के 13 लाख के बीच में हो सकता है। साथ ही ये कार जो है वो कम्पीट करेगी महिंद्रा के थार के साथ। और फोर्स गोरखा पे जो 4x4x4 लिखा हुआ है उसका मतलब ये होता है कि हर टाइम, हर मौसम में, हर तरह के रास्ते पे ये कार देगी आपका साथ। तो फ्रेंड्स, आप क्या सोचते हैं फोर्स गोरखा के बारे में, मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आएगा तो लाइक का बटन तो प्रेस कीजिएगा ही, और अगर आप चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि मैं इसी तरह इंटरेस्टिंग वीडियोस लेके आता रहता हूं। साथ ही लगा हुआ बेल का आइकन भी प्रेस कर दे, उससे होगा ये कि आपको आने वाली नई वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे।